Hello friends, welcome back to our channel. तो दोस्तों, आज हम आपको Yellow Mirabilis Jalapa के बारे में बता रहे हैं। ये four o'clock yellow plant old time favourite garden plant है। दोस्तों, वैसे तो हमने आपको मिराबिलिस जलापा के बारे में बहुत सारी चीज़ें बता दी है, आज हम इसके बारे में कुछ नई चीज़ें बताएंगे। इनके फूल टेक्सटाइल इंडस्ट्री में यूज़ होते हैं, जिससे हैंडलूम प्रोडक्ट्स को डाई कर सकते हैं। इन फूलों से फूड कलरिंग सब्सटेंस बनते हैं, जैसे केक और जेली जैसी चीज़ों में कलर देते हैं। ये प्लांट जेनेटिक स्टडीज़ और साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस के स्टडी में काम आता है। जब हम वाइट मिराबिलिस जलापा और रेड मिराबिलिस जलापा का क्रॉस ब्रीडिंग करते हैं, जिससे हमें पिंक मिराबिलिस जलापा मिलता है, जो प्रूफ करता है Mendel's law of incomplete dominance. इसके सीड पॉइजनस होते हैं। इस प्लांट में एबिलिटी है कि ये उन सॉइल को प्योरीफाई कर सकता है जो हैवी मेटल कैडमियम से पॉल्यूटेड है। ट्रेडिशनल मेडिसिन्स में इनका बहुत यूज़ होता है। इसके लीफ के जूस को रैशेज, बॉयल्स और कट में यूज़ कर सकते हैं। इंसेक्ट बाइट में भी यूज़ होते हैं। इसका यूज़ ड्रॉपसी के ट्रीटमेंट के लिए भी यूज़ होता है। कई जगहों में ये प्लांट ट्रैप क्रॉपिंग स्पीशीज़ जो जापानीज बीटल जो अट्रैक्ट करने के लिए उगाए जा सकते हैं, जिससे और प्लांट प्रोटेक्ट हो सकते हैं। तो उम्मीद होगी दोस्तों आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर दीजिए। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। Thank you for watching, good bye. और दोस्तों जाने से पहले प्लीज़ लाइक भी कर दीजिएगा।